और अब एक बहुत बड़ी ख़वर आपको बता दे जमो कश्मीर के पुंच में आतंकी हमले के बाद ऑपरेशन वहां पर लगाता जारी है और इस हमले में पांग जवान शहीद हो गए है पुंच के डेरा की गरी इलाके में 20 दिसंबर की रात से आतंकियों के खलाफ जबर्दस वारिंग शुरू कर दी और इसका नतीज़ा यह हुआ कि पांग जवान हमारे इसमें शहीद हो गए अभी भी मौके पर इस सिती यह है कि वहां पर ऑपर जारी है पुंच में करीब 15 घंटे से बोट भेड वहां पर जारी है आतंकियों ने घात लगा कर हमला किया है यानि कि वो इस जानते थे कि कौन सी गाड़ी में हमारे जवान सवार होकर जा रहे हैं कौन से रूट से वो आ रहे हैं और दोनों तरफ से जिस तरीके से उनको घेर कर हमला किया गया और इसका कारण यही रहा कि पांच जवान हमारे ऐसे जो यहां पर शहीद हो गए यह बड़ी खबर आपको लगातार बता रहे हैं, दो सहीोगी इस वक्त मेरे साथ लाइव जुड़ गए है, रिफद और कोमल, कोमल का सबसे पहले रुक करते हूँ, कोमल जो जहां पर वारदात हुई है, वहीं से मेरे साथ जुड़ रही है, कोमल सबसे पहले में चाहूंगे कि आप ज़रत तस्वीर दिखाएए, इस वक्त कैसे बहाँ पर आपर आपरेशन चल रहा है, दर्शोको को तस्वीर जल्दी से दिखाएए हाला कि सैना के जो जवान है वो और जमुक्षिप पुलिस के जवान जो है, वो देरात से ही यहां पर चौकने यहां पर खड़े हुए हैं, यह भी बताया जा रहा है कि यह तस्वीरे अगर आप देखें, यह पहारी इलाका है, अगर तस्वीरों में आपको दिखाने की सकता था, कि इस ऐसे जो सुनसान रास्ते से वहां पर आतांकी खड़े होंगे, गात लगा कर और एक एक वो अंधदुन फाइरिंग सैना के जवानों पर करेंगे, गाड़ी पर हमला करेंगे, और यह बड़ा दर्दा खमला जो है, वो हुआ है, सामने आया है, लेकिन आपक कि कितनी तादात में यहां पर जो जवान है, वो देर रासे यहां पर खड़े हैं, बजूद है, लेकिन ऐसे यह जो जंगल वाला इलाका है, जो डेंस फॉरिस्ट वाला एरिया, आप देखिए, जंगल दूर दूर घर है, तो ऐसी सिच्वेशन में कहां उन्होंने मदद ल हांँधाता है, यह one होता है, लेकिन किस टाइम होता है, लेकिन किस तरीके से यहां से वाहन गुजaci है, और कैसे घाट़ के वाहन बैठे थे हमला कि आ की यहां लहां पीछे थी, यहां इस तारह तुज श्यवान से पँंच के बीजी और आज भी ऐसा हमला हुआ, तो आप देखें यहां पर अगर तस्वीरों पै दिखाने की कोशी करें सुनसान ह 이거를 सड़क ती यहां पर रात से आ जाए तो हैं लेकिन बड़ा दर्दनाक हमला हुआ है क्यूंकि यहां से सैना के वहां जो गुजर रहे थे उन वहनों ने अपने कैंप में जाना था वहां पहुंचना था लेकिन उन्हें हमला हुआ है और इस इलाके में जामूर रजारी और पूंच में यह पहली बार नहीं बलके दूसरा हमला हुआ है पहले भी घात लगाकर वहां पर हमला हुआ सैना के वहां पर हमला हुआ फिर आतंके ने वीडियो भी जारी गया और अज फिर इसी तरीके से यह सुनसार सड़ यहां से गुजरा था वो उस काफिला और इस काफिले किसे गुजरते हुए कैसे कोई अंदाजा लगा सकता है कि गात लगाकर इन पहाडी लाखों पर आतंकी बैठे थे और उन्हों ने एक एक उन पर अंधा दून फाइरिंग की जिसमें हमारे पाद जवाद शहीद हो गए भी हमने यह हमेशा देखा है यानि कि वो लोग जो रहते यहां पर है वो मदद आतंक्यों की करते हैं और उसका नतीज़ा यह होता है कि हमारे जवान जो हमारी सुरक्षा के लिए चप्पे चप्पे पर तैनात होते हैं उनको अपनी शहादत देनी पड़ती है देखे बिना स्थानी लोगों की मदद के इतने बड़े हमले को अंजाम नहीं दिया जा सकता वो दो मीने से अगर यहां पर रैकी कर रहे थे उन्होंने खाना भी खाया होगा उनके पास बारी बरकम हत्यार थे वो कहीं रहे भी होंगे पहले ड्रोन के जरीए पाकिस्तान से हत्यार आते हैं पैसा भी आता है ड्रॉक्स भी आता है फिर आतंकी भी आते हैं पहले ऐसा होता था आतंकी जब कंटीली तारों को एलोसी से पार करते थे तो हत्यारों के साथ आते थे खुद बारी बरकम हत्यारों के साथ आते थे लेक इतने बड़े हमले को अंजाम देना बेहत मुश्किल है, मैं आपको फिर से कहूंगी, कि ग्राउंड जीरो से इस रमेहाम आपको दिखा रहे हैं, कि बेहत दुखत है, कि यहां से गुल्मता सैला का काफिला, इसी सड़क ते उनकी गाड़िया निकली थी, जा रहे थे अपने कैप में लेकि नहीं पता था, कि इसी सड़क पर वो अपनी शाहादत दे दे देंगे, और इतना बड़ा हमला जो है, वो एक पाक साजिश जो रची गई है, इतने बड़े हमले को अंजाम दिया है, इसी इलाके में उन्होंने दो मीने रैकी की है, इस इलाके में खाया है, स जाहिर सी बात है, आतंकियों की संख्या भी जादा होगी, गाडियों को रोका था, गाडियों को घेरा था, फिर उन्होंने फाइरिंग की, तो आतंकियों की संख्या भी जादा बताई जारी है, तो जाहिर सी बात है, ठांड इतनी है, कितना ही बड़ा हाइड़ा होगा, ज इसलिए वहाँ पर उपरेशन भी लगातार जारी ये सर्च उपरेशन चड़ाया जारा है। जानकारी कैसी तैयारी वहाँ पर? जानकारी वहाँ पर उपरेशन भी लगातार जारी वहाँ पर? पर उपरेशन भी लगातार जारी वहाँ पर उपरेशन भी लगातार जारी वहाँ पर? पीछे है और जब इस तरीके से इन्फिल्ट्रेशन होती है कई जगों पे इन्फिल्ट्रेटर्स को मारा जाता है कई जगों पे गुस्बैटियू को मारा जाता है लेकिन कुछ ऐसी भी दर्रे हैं जहां पे वो गुस्बैट करने में कामियाब हो जाते हैं और फिर वो बस्ति ऐसा होता था कि कोई फिदाइन अटाक होता था लेकिन जब पुलवामा फिदाइन अटाक हुआ उसके बाद जो है मिलिटन्ट कोई फिदाइन अटाक करने में काम्याब नहीं हुए क्योंकि फेंसिंग आमी कैम्पस की बढ़ाई गई पुलीस कैम्पस की बढ़ाई गई S.O.P.s फालो किये गए लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहां पे यह है कि आज सेना को क्यों जादा केजवल्टीज का सामना करना पड़ा क्यों शायद प्रोटोकॉल में कही न कहीं कमी रही है S.O.P.s में कहीं न कहीं कमी रही है जिसकी वज़ा से नौन बीपी गाड़ियों में जो है आमी के लोग सवार थे और जिस पे अंधाद उन मिलिटन्टू ने फाइरिंग की जिनकी संक्या कोई चार बता रहा है कोई छे बता रहा है लेकिन अभी बाके डीटेल सामने आ जाएंगी लेकिन कहीं न कहीं इसमें चूक जूक जूरूर यह है कि नौन बीपी विहिकल्स में आमी के लोग थे जिन पे फाइर का असर आया यानि गोलियां जो लगी उसकी वज़ा से जो है आमी को केजविल्टी का सामना करना पड़ा हो सकता था कि इस हमने को टाला जा सकता था रिफटा बने रहीएगा हमारे साथ कॉमल आप भी बने रहीए क्योंकि जब भी घाटी में हम ऐसी तस्वीर देखते हैं तो सबकी उमीद बंद जाती है दिल्ली से दिल्ली से इस वक्त संदीप बोल मेरे साथ लाइफ जड़ गए है और संदीप जब मैं दिल्ली कह रही हूं तो हम ये जानते हैं कि केंद्र सरकार की नीती कितनी जबरदस्त है आतंगवाद के खिलाफ जब भी ये नया हिंदुस्तान है हम जानते हैं कि अगर कोई हिंदुस्तान को छेड़ेगा तो हिंदुस्तान उससे बिल्कुल नहीं छोड़ेगा लविना बिल्कुल सही का आपने जिस तरीकी की नीती हमारी है वो अपने आप में ये महसूस करा देता है कि हम लोग आतंगवाद से निपटने के लिए तरीके से अपने आपको त्यार करके बैठे हैं लेकिन अभी के जो सूरत हाल है जो जमुकश्मीर के हाला आता है वहाँ पर महौल बिल्कुल क्लीन हो रहा है बहुत शांत हो गया है महौल नहीं तो इससे पहले हम लोगों ने देखा कि वहाँ पत्थरबाजी तक होती थी बंद कॉल किये जाते थे टर्रिस अटैक जादा होते थे फिदाइन अटैक जैसे कि रिफत ने भी गा कि फिदाइन अटैक जादा होते थे उसके पीछे की वज़ा ये थी कि वहाँ पर लोकल सपोर्ट मिलता था लेकिन जिस तरीके का अटैक हो सुरन कोट यह एक ऐसी जगह है यह almost एक वैली का इलाका है और ambush के लिए इस तरीके के इलाके को perfect माना जाता है क्योंकि एक तरफ पहली है और एक तरफ पहाड है तो ऐसे में वहाँ अगर कोई गाड़ी फस्ती है तो उसको निकलना बहुत आ रहे हैं कि तीन से चार आतंकी हो सकते हैं जिनोंने पहले जिपसी फायर किया उसको पीछे धाइटन जो चल रही थी जो बड़ा ट्रक था उस पर फायर किया तो उसी वेसे यह सारी चीज़े हुई लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आखिर इस तरीके से घुसपैट की कोश सबस्किल हो जाता है लेकिन अभी जम्मू रीजन में वर्फबारी नहीं हुई है तो ऐसे में यहां से घुसपैट की कोशिशे इस वक्त भी जारी रहती है और हम लोग इससे पहले भी जितने वीवार अटैक देखे हैं इस तरीके के हमले की कोशिश हुई या का हमले हुए हैं उसमें देखा गया है कि पाकिस्तान ने अपने जो पुराने जो टर्रेस जो की छे-छे महीने साल साल भर तक जो है उन रिहाइशों में रहते हैं उसके बाद फिर रेकी करते हैं और एक सुटेबल टाइम देखकर जो है उसको फिर इस तरीके का एंबुश करने कोशिश करते हैं तो यह ऐसा नहीं है कि आज कल में ही यह टर्रेस अंदर इंफिल्ट्रेशन किया होगा हो सकता है कि यह साल भर से रह रहे हों बस्तियों में रह रहे हों उसके बाद जो आप पर दिखाईए कि जहां पर आप मौजूद है वहां से कितनी दूरी पर जो वहां है वो उसके बाद अटैक किया गया और वहां से जो सीमा होगी पाकिस्तान की वो कितना दूरी पर होगी जरा तस्वीर आप एक बार खर से दिखाईए बिल्कुल ये तो दिखाने में भी हमें अफसोस हो रहा है कि जिस सड़क पर हम इस समय खड़े हैं इसी सड़क से उनके वाहन गुजरे थे वो अपने कैम की तरफ जा रहे थे उनका काफिला जा रहा था तो हम जब यहां पर खड़े हैं हम यह मैसूस कर रहे हैं कि यहां से वो गुजरे थे और अगले ही पल उनको शहीद होना पड़ा आतंकियों उनके उनके हामला किया नहीं सोचा था उनके की आगे जहां अपने कैम पे जा रहे हैं रास्ते में ही आतंकी घात लगा कर बैठे हैं लेकिन हर बार सैना को जो जवान है वो देश की रक्षा करने के अपने घरों से बाहर आता है सैना में भरती होता है लेकिन वो नहीं सोचता नहीं उनके मालूम होता कि जहां वो देश की रक्षा करने के लिए अपनी ड्यूटी दे रहा है या फिर गाडियों में अपने कैम की तरु जा रहा है तो वो शहादत पाएगा और तीरंगे में लिपट कर अपने घर जाएगा ये किसी जवाने नहीं सोच आता लेकिन फिर भी अपनी चाती पे गोली खाने के लिए तयार रहता है हमें बेहत अफसोस भी हो रहा है उस स्पॉट से कवरिश करते हुए कि जहां से यहां से उनका काफिला गया था ये आगे सुनसान रास्त था ये जो जवान आपको तस्वीरों में देख रहे हैं इनके चहरे तक मायूस हो गए है 24 घंटे लगातार ये ड्यूटी देते हैं और इनकी नजरे देखिए अगर आप इनका चहरा देखे तो इनकी नजरे देखे आज भी अभी भी सुबा होने तक भी उन्हीं पहाड़ पर तो हर एक जवान की आँखे जो है वो नम भी हैं और हर एक जवान की आँखे खोल चुकी हैं कि कहां थे वो दुश्मन जिन्हों ने हमारे इनके साथियों को जो है वो मार गिराया है हमें भी बहत अफसोस हो रहा है कि गुजरे तो थे इस सड़क से पहुंचना तो था अपने स्थान पर अपने कैंप में लेकिन नहीं पहुंच पाई आपको एक में जानकारी जुरूर ये भी देना चाहूंगी कि अमीन भट और अबु खुबेब जो कि डोडा के रहने वाले है आतंकी ये पाकिस्तान में बैट कर वहां से जो है वो बहुत सारी साजिशे तमाम वैश्विक मंचों पर अपनी आतंगवाद के मुदे पर बेज़दी कराने के बाद भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आता है आप तीनों का बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए नजर बना की रखेगा कोई और अब्रेट होगा तो एक बफिर से आप कर रहा है राज़ौरी पुंच नेशनल हाइवे पर हाई अलट कर दिया गया है इसके साथी राज़ौरी पुंच हाइवे को बंद कर दिया गया है पूरी तरीके से आवजाही यहां पर बंद हो चुकी है गाडियों पर आने जाने के रहे रोक लगा दी गई है आसपास के लो इसे ढूंड कर निकाला जाए, उनका खात्मा कर दिया जाए उधर आप देखें, खूफे एजंसियों ने जम्मो कश्मीर में ISI के आतंग के प्लान को डिकोट कर दिया है आईए अब आपको ये बताते हैं कि सुरक्षा एजंसियों पाकिस्तान की खूफे एजंसि, ISI के किस प्लान को डिकोट किया है और इस प्लान में क्या खतरनाक वो कर रहे थे हाईवे पर सुरक्षा बलके जवानों पर हमले की बड़ी साज़िश को डिकोट किया है रेलवे ट्राक को निश्चाना बनाने की ये बहुत बड़ी प्लानिंग थी ये भी जानकारी मिल गई है ग्रेनेड हमले और I.D. के जरिये हमले की साज़िश रची जा रही थी और बरबारी के बीच में कश्मीर में हमले की साज़िश रची जा रही थी अब आने वाले समय में ये तमाम वो प्लैंस है जो इस वक्त वहां पर किये जा रहे हैं